फटाफट शेयर कर दो बच्चों जल्दी जल्दी से। 13.4 होगा आज, एक्सरसाइज 13.4 Class 9th की NCERT मैथमेटिक्स आप पढ़ रहे हैं, आपकी class का समय हो चुका है। क्वेश्चन नंबर पहला देखिए क्या कह रहा है, जब तक अन्यथा ना कहा जाए, pi equal twenty two upon seven लीजिए। Exercise 13.4 class 9th NCERT mathematics Hindi English medium सभी के लिए है, कोई इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न त्रिज्या वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। मैं इसका इंग्लिश में भी पढ़ के सुनाऊँगा, आप ध्यान से सुन लीजिए। Find the surface area of sphere of radius, find the surface area of sphere of radius, यानी जो ये, अ, रेडियस दिए गए हैं इन पर आपको क्या करना है, सरफेस एरिया फाइंड करना है, सी एस ए फाइंड करना है। तो फर्स्ट पार्ट क्या दिया है बाबू, लिख लो फटाफट। अ, फर्स्ट इसमें रेडियस दिया है आर इक्वल 10.5 सेंटीमीटर। क्या है ये, कौन सा फिगर है, सरफेस है, सरफेस तो है ही, स्फेयर है, गोला है, ठीक है। फार्मूला लिखिए फटाफट, एक ही फार्मूला होता है, टी एस ए इक्वल, लिख लीजिए कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर means T S A equal four pi R square. क्यों यही होता है, कुछ और होता है, है ना भैया? रख दो सारे मान, मान पुट करिए फटाफट बिना देर करे हुए। फोर इंटू पाई, पाई का मान twenty two upon seven, R का वैल्यू आपको पता है कि 10.5 दिया था ऑलरेडी, कोई डाउट किसी को नहीं। स्क्वायर है इसलिए इसको हम 10.5 point five into ten point five two time करेंगे, मतलब दो बार। अब इसको तो हल करना आप लोगों को आता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इसका मल्टीपल करोगे 88 हो जाएगा अपान सेवन इंटू, देखो बेटा इनको आप काट सकते हो, अ, चाहे तो यहीं काट लो, पहले रुक जाओ अभी मत लिखो। सात से काटोगे तो सात एक कम सात और सात बचे पैंतीस, one point five. One point five का इसमें गुणा कब करोगे ना तो कितना आएगा पता है तुम्हें? नहीं पता है, करके देखो। पंद्रह दशमलव सात पाँच आएगा लगभग। कितना आएगा? पंद्रह दशमलव सात पाँच। तो ये आपका एटी एट इंटू ये पंद्रह दशमलव सात पाँच, मल्टीपल करके देख लो आपका तेरह सौ छियासी आएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। इसमें किसी को कोई डाउट है? नहीं ना? देखो बच्चों मल्टीपल करना तुम्हें आना चाहिए। 1.5 मतलब 15 का 105 में गुणा कर लो भाई, पंद्रह पचे पचहत्तर, पाँच हासिल सात, और सात यहाँ लिख दिया, पंद्रह कम पंद्रह हो गया, दो अंक पे दशमलव लगा दिया, फर्स्ट पार्ट हो गया डन।
सेकेंड पार्ट देखो बेटा, इसी में दिया है रेडियस 5.6 सेंटीमीटर। चलो उसको भी रख देते हैं, सिर्फ रेडियस मिटाओ यहाँ से बस। सेकेंड पार्ट देखो मगर प्यार से, ये सेकेंड पार्ट है, ये 5.6 सेंटीमीटर दिया बाबू, 5.6। 10.5 की जगह आप 5.6 रख दोगे हर जगह बस, और कुछ नहीं। मान रख लोगे ना सभी कि बताऊं मैं इसको भी? चलो बता ही देता हूँ। पाई का वैल्यू हो गया, आर की जगह पे 5.6 into five point six, okay, no doubt. इसे काटोगे सात अठे छप्पन, जीरो पॉइंट एट आ जाएगा ना, क्यों भैया सही जा रहा है ना? गुणा कर लो, ये 88 हो जाएगा। ये आपका आठ से गुणा कर लो, आठ छंग अड़तालीस का आठ हासिल आया चार, और आठ पंचे चालीस, चार चौवालीस, और दो अंक पर दशमलव लग जाएगा, फोर पॉइंट फोर एट आएगा समथिंग। क्यों, करके देख लो भाई, कर लोगे ना? अरे यार <coughs> आठ छंग अड़तालीस, आठ हासिल चार, आठ पंचे चालीस, चार चौवालीस, दो अंक पर दशमलव लग गया। बेटा इनको भी गुणा कर लो आप तो थ्री नाइन फोर आएगा, कर लोगे ना? कितना आएगा? Three nine four point two four something यही आएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। सेकेंड पार्ट भी हो गया डन, लिख लीजिए इसका। अगला तीसरा पार्ट पे चलते हैं, जहां पर रेडियस 14 दिया है, आर का मान 14 रखना है। इसमें क्या करोगे बच्चों, इसमें भी वही करना है जो अभी तक करते आए हो। जहां पर आर दिया वहां पर one four fourteen into one four fourteen, यही करोगे। इंक ज़्यादा हो गई तो बहने लगी है, कम रहे तब वो नहीं सही है, क्या करूं मैं भाई। सात से काट दो, सात दूना चौदह, ये हो जाएगा बाईस, दूना एटी एट इंटू चौदह दूना अट्ठाईस। इनका गुणा करके देख लो बेटा, छः सौ सोलह आएगा क्या? नहीं मुझे गलत लग रहा है कुछ ये। सात दूना चौदह, ठीक है, चौदह दूना अट्ठाईस, यार ये मुझे लेकिन कुछ गड़बड़ लग रहा फिर भी, क्यों कहाँ गड़बड़ आ रहा है? एक मिनट, क्या दिया इसमें देखो, रेडियस ही तो इसमें भी दिया है ना, कुछ और दिया है, ठीक तो है फिर, ठीक है कोई दिक्कत नहीं। तो ये आएगा आपका चौबीस सौ चौंसठ सेंटीमीटर का स्क्वायर। इस तरह से बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट डन हुआ, कंप्लीट हुआ। आप क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन लिख लीजिए, जल्दी करिए, आगे बढ़ें, फास्ट करिए, बहुत जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट के पीछे बिल्कुल ना पड़े। बच्चों एक महत्वपूर्ण सूचना है, class का टाइम आप स्क्रीन पे देख लो पहले, कौन सी class कब होती है। चार क्लासें इस समय यूट्यूब पे फ्री होती हैं। समय लिखा गया साइड में, आगे class का नाम लिखा है, देखो जल्दी देखो, स्क्रीनशॉट लो फटाफट।
ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और आप जो देख रहे हो ना, ये इन्फॉर्मेशन है पच्चीस जून से, पढ़ लीजिए पूरा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्या लिखा है। पच्चीस जून से सारी क्लासें PVRstudy चैनल नंबर तीन पे चलेंगी। अगर पच्चीस जून हो चुका है तो आप इसी चैनल पे आओ फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने के पहले, थर्ड नंबर नहीं, पहले सेकंड। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए क्या कह रहा है। निम्न व्यास वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसमें भी क्या करना है बाबू, पृष्ठीय क्षेत्रफल इसमें भी फाइंड करना है, बशर्ते इसमें व्यास दिया है, मतलब डायरेक्ट रेडियस नहीं दिया है, आपको रेडियस फाइंड करनी है, बस इतना ही अंतर है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, हम रेडियस निकाल लेंगे, जाता क्या है, चलो देखो बेटा इसमें दिया है डी बराबर फोर्टीन एंड डी बराबर ट्वेंटी वन, चलो निकाल लो। अगर डी दिया है तो यहाँ से आर निकाल लोगे, आर इक्वल होता है डी अपान टू, ये फोर्टीन अपान टू यानी ये आ जाएगा सेवन सेंटीमीटर। यहाँ से आप फार्मूला लगाओगे total surface area of sphere, लिख लो T S A of sphere, S P H E R E, Hindi वाले लिख लेंगे। गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, हिंदी में लिख लो, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, सूत्र वही लगाओगे, फोर पाई आर का स्क्वायर, फोर इंटू पाई का मान twenty two upon seven, R का मान सेवन आया है, स्क्वायर है तो दो बार कर लोगे, एक कट जाएगा, ये एटी एट इंटू सेवन आ जाएगा, सेवन से मल्टीपल कर लोगे बाबू, नीचे लिख दो सात अठे छप्पन, पाँच सात अठे छप्पन पाँच इकसठ, ये सेंटीमीटर का स्क्वायर आ जाएगा। कोई डाउट नहीं, नो डाउट। सेकंड पार्ट देखिए इसका, सेकंड पार्ट में देखो बेटा रेडियस दिया गया ट्वेंटी वन, कितना दिया है, ट्वेंटी वन दिया ना। आओ सेकंड पार्ट को इधर साइड में ऐसे हल कर देते हैं, यहाँ पे आर निकालोगे बेटा तो ट्वेंटी वन अपान टू आ जाएगा, क्योंकि रेडियस जो है वो डायमीटर का हाफ होता है ना। इसमें भी लिख लो T S A of sphere, गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर फोर पाई आर का स्क्वायर, फोर इंटू पाई का value twenty two upon seven, R का मान twenty one upon two into twenty one upon two, क्यों? क्योंकि आर का वैल्यू ही आया है। रख दीजिए, सात से कट जाएगा, सात त्रिक इक्कीस, दो से काट दीजिए ग्यारह आ जाएगा, इस दो से कट जाएगा दो आ जाएगा, ग्यारह तिहाई तैंतीस, हम्म थर्टी थ्री को टू से मल्टीपल करोगे कितना आएगा भाई? कुछ गड़बड़ आ रहा है क्या मुझे लग रहा है, करके देखो तो एक बार यार, क्यों आ, देखो एक बार कहीं कुछ छूट रहा है क्या? कुछ नहीं छूट रहा है। तैंतीस हो जाएगा, ठीक है। ये ग्यारह दूना बाईस, तीन से गुणा करोगे छाछठ हो जाएगा, ऊपर ये ट्वेंटी वन बच रहा है, इक्कीस छक्का इसमें मल्टीपल कर लो बेटा, कर लो तेरह सौ छियासी आएगा, कर लोगे ना, कितना आएगा? तेरह सौ छियासी सेंटीमीटर का स्क्वायर। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं? नो डाउट, नहीं डाउट ना? चलो लिखो, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं तीसरा पार्ट इसका करता हूँ, ठीक है, जल्दी करिए, तीसरा पार्ट पे आगे बढ़ें, जल्दी करो भाई। देखो बच्चों थर्ड वाले में 3.5 मीटर दिया है रेडियस, रेडियस नहीं डायमीटर दिया ना भैया, ये डायमीटर दिया बाबू, तो आप इनका आर निकालोगे तो 3.5 अपॉइंट टू हो जाएगा। ये आपके लिए होमवर्क होगा, आप इसे खुद से करना और उत्तर कमेंट करना, मुझे बताना। Question number first and second के सारे पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं, किसी को कुछ कहना है तो बोलिए कमेंट में, जल्दी करिए। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए क्या कह रहा है, बहुत ही आसान है। थर्ड नंबर कह रहा है टेन सेंटीमीटर रेडियस दिया है और ये हेमीस्फेयर का टोटल सरफेस एरिया फाइंड करनी है, ठीक है। टेन सेंटीमीटर रेडियस दिया है और इसका टोटल सरफेस एरिया फाइंड करना है। क्या है ये? हेमीस्फेयर है, मीन्स अर्धगोला है। आइए बताता हूँ कैसे बनेगा, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है, एकदम आसान है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है बेटा, इसमें आप एक हेमीस्फेयर ड्रा कर लोगे ऐसे। हेमीस्फेयर जानते हो, अर्धगोला, यह ऐसे बना हुआ है, इसे तो तुम सब बहुत अच्छे से जानते हो, प्यार से कटोरे में भगोला, हाँ जानते हो ना। इसकी रेडियस टेन सेंटीमीटर है, मीन्स ये क्या है बाबू, ये दस सेंटीमीटर है लाइन जो मैंने अभी ड्रा किया वो। कह रहा है कि इसकी टोटल सरफेस एरिया फाइंड कीजिए, लिख लो, T S A of hemisphere equal, T S A of hemisphere equal three pi R cube ना, स्क्वायर होता है, तो थ्री इंटू पाई का मान twenty two upon seven, R का मान आपका टेन दिया है तो टेन इंटू टेन हो जाएगा, मल्टीपल कर लो फटाफट। हम्म पाई का मान आप दशमलव में भी रख सकते हो, ऐसे भी रख सकते हो। अ, अगर दशमलव में रखोगे थोड़ा आसानी हो जाएगी हल करने में। काहे, देखो दशमलव में रखने पर आसानी ये हो जाएगी कि आप थ्री पॉइंट वन फोर इसको इसमें सौ से गुणा करोगे तो दशमलव जो है दो अंक भाग जाएगा, किधर बताता हूँ देखो, ये तीन चौक बारह हासिल एक और तीन एक कम तीन एक चार, तीन त्रिका नौ, दो अंक पर दशमलव होगा बेटा तो आपका ये हो जाएगा ऐसे, हाँ इसमें सौ हो जाएगा दोनों गुणा करके।
इसमें जब सौ से गुणा करोगे तो इसमें दो ज़ीरो पीछे और बढ़ जाएगा। फिर जो एक अंक पर दशमलव था, वो दशमलव तो एक अंक पर रहेगा, लेकिन पीछे फिर आएगा। तो कुल मिला करके मैं पूरा दिखाई देता हूँ। नाइन फोर टू, ये डबल ज़ीरो। वन डिजिट पर पीरे पीछे फिर दशमलव लग जाएगा ना। दो अंक पर लगा यार, एक अंक पे कहाँ लगा है? एक मिनट रुको, सॉरी, यहाँ पे दो अंक पर डेसिमल था बाबू, तो यहाँ पे भी तो दो अंक पर डेसिमल होगा, तो नाइन पॉइंट फोर टू आना चाहिए ना ये, ठीक है। अब यहाँ पे भी टू डिजिट पे पॉइंट हो जाएगा, नाइन फोर टू सेंटीमीटर का स्क्वायर ही आंसर आ गया। इस तरह से आपका थर्ड नंबर क्वेश्चन भी पूरा होता है। किसी को कुछ कहना है तो बोल दो। बारह मिनट में तीनों क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। बेटा लिख लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो, जिससे कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए। कुछ भी डाउट है तो बोलो, बिल्कुल निसंकोच बोलिए फटाफट। नहीं ना, सब बात पक्की है ना? क्वेश्चन का SOLUTION पूरा दिख रहा है, कुछ छुपा नहीं है, दस तक ही है, यहीं तक लिखा है। class को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करिए, ठीक है, खूब शेयर किया करिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़े तभी मज़ा आएगा। class का टाइम स्क्रीन पे देख लो, कौन सी class कब होती है, यूट्यूब पे फ्री class है। मिलते हैं फिर अगली class में अगले क्वेश्चन के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद। class को शेयर करके जाना बच्चों, आपको बिल्कुल फ्री यूट्यूब पे पढ़ाते हैं, कुछ भी नहीं लगता है। हाँ, अगर आप कंप्लीट कोर्स कम समय में पढ़ना चाहते हैं तो आप PVRstudy ऐप में जाके पढ़ सकते हैं, वहाँ पर आपको कुछ अमाउंट पे करना होगा। लेकिन आप फ्री पढ़ना चाहते हो तो यूट्यूब पे देखो, मत जाओ वहाँ। और हाँ, अगर जाना चाहते हो तो जाओ, ऐप के अंदर एक फ्री वाला कोर्स भी क्रिएट किया गया है, बिल्कुल फ्री वाला कोर्स PVRstudy ऐप में है, जाके उसे देखो। उसमें आपको खोजना नहीं पड़ेगा जो ऐप में है, यूट्यूब पे आपको खोजना पड़ता है, बस इतना सा अंतर है।